स्वागत एक बार आपका फिर से आज की इस वीडियो में और ये चैलेंज सीरीज 3 है इससे पहले जो मैं दो चैलेंज सीरीज बना चुका हूँ वो आप इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं तो आज का चैलेंज में आपके साफ सेर करने वाला हूँ क्या है आज का चै या महते से जान लेते हैंपारा चैलेंज क्या है देखे आप इसको मोडिफाई कर सकते हैं इसका एंख कार चेंज कर सकते हैं तो इंस वेक्टर लिश्分 Fellows ठीक है यह अभी दिखाने के लिए मैं आपको बता देता हूं यह जो red color है यह आपका vector form में है ठीक है मैं अभी इसको blue कर लेता हूं और यहां मैं लिख लेता हूं उपर वाला जो आपका है vector अभी यह जो नीचे वाला है मैं इसको width map में जाता हूं इसको मैं rgb कर लेता हूं by default मैं 300 कर लेता हूं यह नीचे वाला जो है रास्टर रास्टर में वह एक width map एक image है आप जानते हैं रास्टर और vector में क्या फरक होता है जब आप इसको कितना भी जूम कर लेंगी यह pixelate नहीं होगी वैक्टर वाली और रास्टर जो है pixelate हो जाती है इसमें एक कमी और है जब यह width map हो जाती है तो आप इसका कोई भी color change नहीं कर सकते हैं ठीक है आप इतना समझ चुके हैं और इसका मैं इस बार color कर लेता हूँ, कुछ आपको समझाने के लिए ठीक है, तो ये आपका challenge है, अब हम जाते हैं, drop shadow पे, ठीक है, और हम कोई भी एक preset ले लेते हैं, draft light कुछ भी, मैं इसको इतना रख लेता हूँ, और इसका जो color है, वो मैं बढ़ा लेता हूँ, थोड़ा स आप इसका kolor change कर सकते हैं, तो आपको ये बताना है कि ये drop shadow की ये जो पर चाही है, या कि ये shadow है, ये वेक्टर है, या फिर ये feat map है, अगर ये末िट मैप है, तो ये width map भी है, देखिए, disability मैप हो रही है, ये color change हो रही है, तो इसका मतलब ये vector है, वेक्टर का इस बास का है और अगर यह विटमैप है, तो विटमैप आप ऐसा feather create कैसे कर सकते हैं, तो आपको ऐसा बना drop shadow के एक ऐसा object create करके दिखाना है, और आप मुझे mail कर सकते हैं मेरी ID पर, और आप मुझे बताएंगे कि यह कैसे किया है हम लोगों ने, आप comment section में उसके जो ideas हैं वो share करें, एक बा विटमैप भी नहीं है, आप देख सकते हैं, यह विटमैप भी नहीं है, अगर यह विटमैप होती है, तो यह option है वो active हो जाते हैं, ठीक है, भी यह hide है, और इसका हम color भी change कर सकते हैं, बट हम ऐसा object coral row में कैसे create कर सकते हैं, देख सकते हैं, आप इस तरीके का feather है हम कैसे बन मेरे वीडियो को अपने friends के साथ share करें, ज्यादा से ज्यादा ताकि आपकी मुझे help मिल सके, और आप मुझे comment section में अपने ideas share करें, मैं उन पर वीडियो बना सकूं, जब ज्यादा वीडियो होंगी, जितना ज्यादा इंट्रेस्टिंग हमारा वीडियो का, हमारा जो graphic का platform मे ज्यादा इंट्रेस्टिंग होगा, यह थी आज की वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो प्लीज वीडियो को like करें, मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले, thank you, thank you for watching